तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की infranews. पहली खबर आ रही है Maharashtra regional and town planning act 1966 से रिलेटेड, जिसके अंतर्गत बनी थी सिडको या city and industrial development corporation, और एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव इनके द्वारा लिया गया है जहां पर जालना और कपुर्डी के बीच में एक नई प्लान्ड सिटी प्रोजेक्ट बनाने का काम ये करेगी और ये एक एग्रो एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ के ऊपर बेस्ड शहर होगा। तो दोस्तों जो समृद्धि महामार्ग है इसके पास में कई सारे नोट्स के ऊपर नए स्मार्ट टाउन्स डेवलप करने का डिसीजन लिया गया था। अब सिडको जो है इनके अंदर बहुत कमियां निकल कर आ रही है, लेकिन एक बात ये भी है कि इन्होंने एक टाइम पे दुनिया की सबसे बड़ी प्लान सिटी एग्जीक्यूट करके बताई थी और दिक्कतें जो सिटीज़ के साथ में इंडिया में है उसको आर पार करते हुए इन्होंने बेहतर सिटीज़ डेवलप करने का ट्रैक रिकॉर्ड रखा है। तो इनको ही जिम्मेदारी दी गई है इन टाउन्स को बनाने के लिए और एक न्यू टाउन डेवलपमेंट अथॉरिटी इसके लिए अपॉइंट की गई है। तो यहाँ पर वैसे ये सिडको के द्वारा बनाया जाने वाला ग्यारहवां टाउन होगा और अपने आप का जो ट्रैक रिकॉर्ड अगर इनका देखें तो प्रॉबेबली ये एक बहुत ज़्यादा लिवेबल शहर बनेगा। तो एक महा तो एक न्यू टाउन जो आगे जाके मे भी एक बड़ी सिटी बन सकती है वो बनना शुरू होने वाली है महाराष्ट्र के अंदर और एक अगली प्लान सिटी होगी। अगली दूसरी जो खबर आ रही है वो है हमारे union ministry of road transport and highway से, जिनके मिनिस्टर नितिन गडकरी जी को कहा गया कि जो काजीरंगा नेशनल पार्क है उसके ऊपर का एलिवेटेड रोड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट वो जल्द से जल्द कंप्लीट करने के लिए कोशिश करेंगे। तो दोस्तों ये चौंतीस किलोमीटर का स्ट्रेच ये है जहां पर हमारे वाइल्ड लाइफ जो काजीरंगा के अंदर बहुत बड़ी संख्या में है, राइनोज वगैरह, उनको बाईपास करते हुए ये बनना है और इसके लिए हाईवे जो है इसमें गुजरना है। तो वैसे दोस्तों पूरा का पूरा काजीरंगा का स्ट्रेच जो है वो पचास किलोमीटर का है, जिसमें चौंतीस किलोमीटर एलिवेटेड रोड बनेगा। अभी कई लोग बोलते हैं एलिवेटेड रोड भी जो है काफ़ी डिस्टर्बिंग वगैरह हो सकता है एनिमल्स के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं पर एक डायरेक्ट हाईवे जो रोड को खत्म कर दे, दो डिविजन्स कर दे किसी पार्क के अंदर, उसके हिसाब से ये एक बेहतर ऑप्शन निकल कर आता है। और साथ साथ ज़रूरी भी है कि हमारे देश के नॉर्थ ईस्ट को कनेक्टिविटी अच्छी मिले, तो अकॉर्डिंगली काजीरंगा का काम ज़्यादा स्पीडअप किया जाने वाला है। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो है हमारे देश के तीसरे एक बहुत बड़े ब्रिज से रिलेटेड, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में बनने वाला है, जम्मू रजौरी पूंछ हाईवे के ऊपर। और ये जो चेनाब रिवर ब्रिज है उसके थोड़ा पास में ही होने वाला है। तो एक सौ दो करोड़ रुपए एक चाहिए एक Chandigarh based private construction company को दिए गए हैं एक रोड मैप बनाने के लिए। तो दोस्तों ये ब्रिज का कंस्ट्रक्शन का पैसा नहीं है, सिर्फ प्लानिंग का पैसा है। और अप्रॉक्सीमेटली ज़मीन से तीन सौ मीटर की ऊंचाई पर एक नया ब्रिज हमें देखने मिल सकता है। तो ये रोड ब्रिज होगा जो कि फोर लेन हाईवे का हिस्सा होगा और जो पाँच हज़ार एक सौ करोड़ रुपए का Jammu Poonch four lane highway project है उसका हिस्सा ये बनेगा। तो चौबीस महीनों के अंदर इसको बनाने की डेडलाइन होगी, जब भी टेंडर्स जो है वो फाइनलाइज होते हैं उसके बाद में, और N H A I D C L इसको बनाएगी। तो दोस्तों देश के अंदर ना सिर्फ अभी सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज, लेकिन one of the tallest in the world road bridges भी हमें चेनाब ब्रिज के आसपास के एरिया में देखने के लिए मिलेगा आने वाले कुछ समय में।
अगली खबर दोस्तों और ये JSW Infrastructure से रिलेटेड, जिन्होंने कहा कि वो इन्वेस्ट करेंगे 152 करोड़ रुपीस अपनी कंटेनर कैपेसिटी एक्सपांड करने के लिए, और ये होगा न्यू मैंगलोर पोर्ट ट्रस्ट के अंदर। तो दोस्तों देश के अंदर जिस तरीके से एक्सपोर्ट्स बढ़ रहे हैं, इंपोर्ट्स बढ़ रहे हैं, ओवरऑल पोर्ट्स के ऊपर वॉल्यूम बढ़ रहा है, तो ज़रूरी है कि कंटेनर्स की शॉर्टेज जो है वो नहीं आए। कोविड के टाइम पे हुआ है कि चाइना में सब कंटेनर्स जाते थे भरने के लिए, फिर इंडिया में आकर वहाँ पे कुछ होता नहीं था एक्सपोर्ट करने, तो खाली खाली पड़े रहते थे, और बाद में फिर वापस चाइना वो चले गए, प्रोडक्शन बंद हो गया, तो वहाँ से वो आते नहीं थे, तो पूरी दुनिया में कंटेनर शॉर्टेज बन गया था। तब इंडिया में डिसाइड किया गया था कि कंटेनर्स बनाने के लिए हम बहुत मेहनत करेंगे, और ऑलरेडी इंडिया के अंदर भी कुछ फैक्ट्रीज है जो कंटेनर्स बनाती है। इसी के अंतर्गत कंपनीज को अभी इन्वेस्ट भी करना पड़ेगा, कंटेनर्स में खरीदने पड़ेंगे, और इसके अंतर्गत ये डिसाइड किया गया है कि कंपनी जो है कंटेनर्स में इन्वेस्टमेंट करेगी। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है वो फिर से थोड़ी लॉजिस्टिक्स रिलेटेड है, जहाँ पर Mahindra Logistics ने लॉन्च किया है अपने नए एग्रो चार्टर ऑपरेशंस को मिडल ईस्ट के अंदर। तो बेसिकली जो नाम है उसी से आपको समझ जाओ कि क्या है। तो महिंद्रा यहाँ पर इंडिया का agriculture produce, specially fresh agriculture produce aviation को यूज़ करते हुए मिडल ईस्ट में भेजने का काम करेगी, और चार्टर फ्लाइट ऑपरेशन इसके लिए वो शुरू कर चुके हैं। यहाँ पर express cross border chain supply जो है आप कह सकते हो कोल्ड स्टोरेज के साथ में फ्लाइट चलाना, ये चीज़ें की जाने वाली है। और currently 55 lanes across the world ये ऑपरेट करते हैं, जिनमें कई मिडिल ईस्ट में होगी। आगे जाकर consumer durable electronics pharma engineering को भी काम करेंगे, जो वैसे काइंड ऑफ कुछ ऑलरेडी करते हैं, लेकिन मेनली अभी जो नई सर्विस लॉन्च हुई वो एग्रो के लिए है। अगली खबर जो है ministry of road transport and highways से फिर से आ रही है, जिन्होंने कहा कि जो जम्मू अखनूर 4 लेन रोड प्रोजेक्ट है इसको वो कंप्लीट कर देंगे मार्च 2025 तक। तो ये सैंक्शन दोस्तों प्रोजेक्ट हुआ था 2015 में। डिफिकल्ट टेरेन, कई सारी दूसरी दिक्कतें, इनको देखते हुए प्रोजेक्ट धीरे धीरे काम नहीं कर पा रहा था, लेकिन 21 से लेकर 23 के सालों के बीच में इसने स्पीड पकड़ी है, और जो 1345 करोड़ रुपीस का ये प्रोजेक्ट है ये 25 तक कंप्लीट हो जाएगा, ऐसा गवर्नमेंट ने कहा है। अगली दोस्तों खबर फिर से इसी मिनिस्ट्री से आ रही है, जिन्होंने कहा है कि वो कई इंडस्ट्री प्लेयर्स के साथ में डिस्कस कर रहे हैं इकोनॉमिकली वायबल Electric Highways बनाने के लिए। तो दोस्तों जो लोग नहीं जानते उनको मैं बहुत शॉर्ट में एक्सप्लेन कर देता हूँ। बेसिकली ऐसे Electric Highways होते हैं चाहिए जहाँ पर जो रोड के ऊपर की कुछ लेन्स है उनके ऊपर ओवर इलेक्ट्रिक वायर, जैसे पैंटोग्राफ ट्रेन के साथ में चलती है, वैसे सिस्टम्स बनाने की बात यहाँ पे की गई थी, ताकि कुछ पर्टिकुलर ट्रक्स जो है इन वायर्स का इस्तेमाल करते हुए डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी को यूज़ करते हुए लॉन्ग डिस्टेंसेस ट्रैवल कर पाए, पॉल्यूशन फ्री, ज़्यादा स्पीड के साथ में और एनर्जी को ज़्यादा एफिशिएंटली यूज़ करते हुए। तो यहाँ पर जयपुर के एक स्ट्रेच में कहा गया था कि इलेक्ट्रिक हाईवे बनाया जाएगा, लेकिन ये टेक्नोलॉजी ब्रांड न्यू है, बहुत जगहों पे दुनिया में अंदर ये जहाँ भी बनी भी है वहाँ पे बहुत प्रोटोटाइप बेसिस पे इनको कोई भी ऐसे पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के तौर पर नहीं बनाएगा। तो चेक करना ज़रूरी है कि ये वायबल होगा क्या, सब्स्टिट्यूट के तौर पर आ सकता है क्या, इंडिजिनस टेक्नोलॉजी कहाँ पर इस्तेमाल हो सकती है, और इसके लिए गवर्नमेंट ने बातें करना शुरू की है प्राइवेट कंपनी के साथ में इसी को स्टडी करने के लिए।
अगली दोस्तों खबर आ रही है दिल्ली से, जहाँ पर कई रोड्स का रीकारपेटिंग होने वाला है, जहाँ पर मदर टेरेसा क्रेसेंट मार्ग, गुरुद्वारा रकाबगंज मार्ग, जंतर मंतर रोड, रैसियाना रोड, संसद मार्ग, Bangla Sahib road, red cross road, Bhai Veer Marg Singh road, R K Ashram मार्ग, इन सारे रोड का रीसर्फिंग होगा और दिल्ली के अंदर ये रोड्स ब्रांड न्यू नजर आना शुरू हो जाएंगे। अगली खबर दोस्तों और ये Noida and greater Noida authority से, जिन्होंने डिसाइड किया कि वो लॉन्च करेंगे एक नई स्कीम को डेवलपर्स के साथ में बंद पड़े हुए हाउसिंग प्रोजेक्ट्स के अंदर फंड्स इंजेस्ट करने के लिए। तो दोस्तों जब रेरा ठीक से अवेलेबल नहीं था तो बिल्डर्स कई बार ये करते थे कि मे बी अगर कोई प्रोजेक्ट बन रहा है तो उसमें से जो भी पैसा आता था वो कोई नए प्रोजेक्ट में लगा देते थे, जिसके बाद में जो एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट बन रहा था जहाँ पे लोग अपना पैसा लगा चुके हैं वो रुक जाता था। अगर नया प्रोजेक्ट जो बन रहा है वो प्रॉफिटेबल नहीं निकल कर आता था या इसके अलावा लीगल इशूज़ निकल के आते थे, डिस्प्यूट्स निकल के आते थे, कंपनी में प्रॉब्लम आते थे, मैनेजमेंट इशूज आते थे, तो प्रोजेक्ट्स बंद होते थे, लोगों का पैसा फंस जाता था। तो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि इन प्रोजेक्ट्स को वो टेक ओवर करेगी, दूसरे कंपनी से मिलकर फंड्स कलेक्ट करेगी और इन फंड्स का इस्तेमाल करेगी इन बच्चे कुछ प्रोजेक्ट्स को खत्म करने के लिए या कंप्लीट करने के लिए, जिसका वजह से हज़ारों होम बायर्स को सोल्यूशन मिल पाएगा और मे बी गवर्नमेंट इसके अंदर से कुछ रेवेन्यू भी निकाल पाएगी। तो देखते हैं ये चीज़ कैसे निकलेगी आगे। आज के AskPT सवाल के बारे में बात करें तो यश लंदन पूछते हैं, what is your take on covering the entire metro rake with advertisements? Does it kill the aesthetic appeal of the trains और is it necessary source of revenue? Are there any rules currently which need to be followed? AskPT. तो देखो यार, ये एक पर्सनल सवाल पूछा गया है, ओपिनियन बेस्ड, तो हर किसी का यहाँ पे जवाब अलग हो सकता है, फैक्चुअल ऑब्जेक्टिव सवाल जो है ये नहीं है। तो देखो मेरे हिसाब से कई बार जो ट्रेन्स होती है, रेलवे जो है वो वैसे भी लॉस में चलती है, ये सर्विस है, ये पैसेंजर को जो है प्रॉफिट पे नहीं चलेगी तो भी उनको चलवाना पड़ता है। मेट्रो का भी देश के अंदर ज़्यादातर यही हाल है, चाहे नॉर्मल ट्रेन का भी क्यों ना हो। अब मेरे हिसाब से इस सिचुएशन में रेलवेज अगर कहीं से भी रेवेन्यू जनरेट कर पा रही है तो उसको वो बिंदास करना चाहिए, चाहे वो रिटेल में हो या फिर इस तरीके के एडवर्टाइजमेंट के साथ में। हाँ, एस्थेटिक अपील यहाँ पे ख़राब तो हो ही जाता है ट्रेन्स का, ये बात सच है, लेकिन मेरे हिसाब से चीज़ें सही से की जा सकती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊँ तो जैसे मुंबई की लोकल ट्रेन है, वहाँ पर भी बहुत एडवर्टाइजमेंट लगाई जाती है, लेकिन अगर वो ढंग की नहीं लगाई जाए, कुछ भी बेकार जो आप कह सकते हो बाबू अफसर टाइप डिज़ाइन में कराई जाती है, तो ट्रेन्स के अंदर ना एस्थेटिक अपील आती है, ख़राब दिखने लगती है। लेकिन अगर चीज़ें सही से की जाए, फॉर एग्जाम्पल रिसेंटली मुंबई के इस लोकल के अंदर ऐसा किया गया था जब ट्रेन के ज्योमेट्री को देखते हुए पूरी डिज़ाइन बनाई गई थी, तो बहुत ज़्यादा अच्छी लुकिंग एडवर्टाइजमेंट भी हो सकती है। और मेरे हिसाब से जो मेट्रो ट्रेन है वहाँ पर थोड़ा एटलीस्ट बेटर इंप्लीमेंटेशन होता है एडवर्टाइजमेंट्स का, ताकि एक एस्थेटिक अपील भी बन पाए। लेकिन रेवेन्यू जनरेशन भी बहुत ज़रूरी है। हम सिर्फ और सिर्फ ट्रेन की एस्थेटिक या जो बेयर बॉडी है वो दिख पाए, इसके लिए एक मेजर या इनफैक्ट आप कहें तो करोड़ों रुपए का जो रेवेन्यू लॉस हो सकता है नहीं करने की वजह से, उसको जाने नहीं दे सकते। सर्विस जो है उसे फ्लोट रहना चाहिए और गवर्नमेंट से जितना हो सके उतना कम सब्सिडाइज होने का उसको ज़रूरत है। इसके लिए मेरे हिसाब से ये सपोर्ट करने वाली चीज़ है। बस इंप्रूवमेंट हो सकती है ऐसी चीज़ों के साथ में जिसके लिए ज़्यादा और इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस बेहतर डिज़ाइनर्स और बेहतर इंप्लीमेंटेशन की ज़रूरत है। उम्मीद करता हूँ सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। अगर आपके पास कोई सवाल है आप नीचे मुझे कमेंट्स में हैशटैग AskPT के साथ में वो पूछ सकते हो। न्यूज़ अगर आपको सबमिट करनी है तो आपको उसके लिए एक लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, और अगर आप न्यूज़ देने वाले फर्स्ट लोगों में से होते हो तो आपको क्रेडिट भी मिलता है हमारे टाइम स्टैम्प्स के अंदर। बाकी कोई सजेशन है तो वो भी कमेंट्स में बता सकते हो। वीडियो को लाइक करना अगर अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि रोज़ हम ऐसी वीडियोज़ लाते हैं। और मिलेंगे अगले वीडियो में।